हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम बनाने वाले हैं मशरुम की बहुत ही टेस्टी, एकदम झटपट बनने वाली चटपटी सी सब्ज़ी, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और इसे हम Canned mushroom यानी जो डब्बे वाले मशरुम होते हैं उससे बनाएँगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि मशरुम को निकालने के बाद इसे हम गर्म पानी में एक दो बार अच्छे से धो लेंगे, ताकि इसका जो सारा केमिकल है वो बाहर निकल जाए और इससे कोई स्मेल भी ना आए। इसके बाद ही इसकी हम सब्ज़ी बनाएँगे। ये मशरुम खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, बहुत ही डिलीशियस होते हैं। तो चलिए जल्दी से इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें करना क्या है कि हम एक कढ़ाई में डालेंगे सरसों का तेल। तेल डालकर इसे हम अच्छे से गर्म करेंगे और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ लहसुन और साथ ही थोड़ा सा दरदरा कूटा हुआ अदरक। और साथ ही साथ यहाँ पर मैं डाल दे रही हूँ बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अब इनको हम थोड़ा सा भून लेंगे और इसके बाद यहाँ पर हम डाल देंगे प्याज। तो प्याज को थोड़ा सा ज़्यादा ही डालेंगे जिससे ये खाने में अच्छा लगे। तो प्याज डालकर इसे हमें भूनना है। तो इसे हम तब तक भूनेंगे जब तक ये गुलाबी ना हो जाए। और यहाँ पर मैं डाल दे रही हूँ थोड़ा सा नमक और इसके बाद प्याज को हम अच्छे से भूनेंगे। और प्याज जब गुलाबी हो जाए तो इसके बाद इसमें हम डालेंगे हल्दी। साथ ही साथ यहाँ पर हम डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ा सा जीरा पाउडर। इसके बाद इनको हल्का सा चलाएँगे और साथ ही साथ मैं यहाँ पर डाल दे रही हूँ थोड़ा सा सब्जी मसाला। आप चाहे तो यहाँ पर कोई भी सब्जी मसाला डाल सकते हैं। इसके बाद इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। फिर यहाँ पर मैं डाल दे रही हूँ शिमला मिर्च और साथ ही साथ यहाँ पर मैं डाल दे रही हूँ टमाटर और इनको इसी तरह से लंबा लंबा काटना है। इसके बाद इनको हम हल्का सा भूनेंगे ताकि टमाटर जो है वो थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टमाटर जो है ये सॉफ्ट हो गया है। तो इसके बाद अब हमें इसमें डाल देना है मशरुम। तो मशरुम को आप दो भाग या चार भाग में काट सकते हैं और इसके बाद इसे हमें कढ़ाई में डाल देना है। क्योंकि मशरुम जो है ये कच्चे हैं, ये पहले से बॉईल किए हुए नहीं है, तो इसे पकने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो इसको हम मसाले के साथ लगभग तीन से चार मिनट तक भूनेंगे। आंच को धीमी रखेंगे और तीन चार मिनट भूनने के बाद इसमें हम डाल देंगे टमाटर सॉस। इससे क्या होता है कि इसका टेस्ट बहुत ही बढ़ जाता है। और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी चीनी। चीनी डालने से इसमें एक मिठास आती है जो खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। इसके बाद इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर। इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और लीजिए फ्रेंड्स, हमारी बहुत ही टेस्टी मशरुम की एकदम चटपटी सी सब्जी बनकर तैयार हो गई है। इसे आप रोटी पराठा के साथ खाइए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। इसे बनाना बहुत ही सिंपल है, एकदम झटपट से बन जाती है। बच्चे बड़े सभी को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। तो आप एक बार इस सब्जी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो please like, share and subscribe. Thank you.